आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे cesarean delivery के बाद होने वाली कॉमन समस्याओं और क्लिनिकल कॉम्प्लिकेशंस के बारे में, और साथ ही ये भी बताएंगे कि इन प्रॉब्लम से कैसे बचा जा सकता है। cesarean delivery के बाद अक्सर महिलाओं को कुछ सामान्य समस्याएं होती ही हैं, जैसे कि पेन एब्डोमेन, गैस बनना, कमजोरी, मोशंस का ठीक से ना आना, वूंड केयर की दिक्कत इत्यादि, जो समय रहते ठीक हो जाती हैं। लेकिन जहां तक क्लिनिकल समस्याओं और प्रॉब्लम्स की बात है, उनके बारे में जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि एक छोटी सी प्रॉब्लम भी अगर इग्नोर हो जाए तो ये जानलेवा हो सकती है। तो बने रहे मेरे साथ आखिर तक इस वीडियो में इन प्रॉब्लम्स को समझने और इनके समाधान के बारे में जानने के लिए। देखिए, पहले 24 घंटे में आपको बेहोशी की दवाई का असर रहता है, जिससे सर में भारीपन हो सकता है, सर दर्द भी हो सकता है, हल्का फुल्का सा सर दर्द हो सकता है, नोजिया हो सकता है, उल्टी जैसा मन हो सकता है। ये कुछ छोटी मोटी सी चीजें हैं। इंसिजन की जगह पे या पेट में क्रैम्प्स महसूस हो सकते हैं, जो एक नॉर्मल बात है। लेकिन अगर आपका हेडेक या क्रैम्प्स की इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा हो तो अपने डॉक्टर से फौरन संपर्क करें। हालांकि इस समय आप हॉस्पिटल में ही होते हैं तो घबराने की कोई बात नहीं है, वहाँ पे स्टाफ होता है, डॉक्टर होते हैं आपकी देखभाल के लिए। ध्यान आपको रखना होता है तब जब आपकी हॉस्पिटल से छुट्टी हो जाती है, यानी अपने घर आने के बाद। पहला हफ्ता काफ़ी क्रिटिकल होता है, जिसमें इन्फेक्शन फैलने और ब्लीडिंग का खतरा काफ़ी रहता है। दूसरी ज़रूरी बात यह है कि इन कॉम्प्लिकेशंस और प्रॉब्लम्स को समय पे पहचान लेना और समय पे उनका इलाज करा लेना, ये आपको बड़े खतरे से बचा सकता है। इसको समय पर पहचानने के लिए आपको 9 पॉइंट्स पर ध्यान रखना होगा। ये जो मैं 9 पॉइंट्स आपको बता रहा हूँ, इनको आप जरूर ध्यान रखें। इनमें से अगर कोई भी लक्षण अगर डिलीवरी होने के एक हफ्ते के अंदर दिखता है तो बिना देर किए अपने आप डॉक्टर से संपर्क कर लेना चाहिए। इसमें पहला है पेट में बहुत तेज दर्द होना, यानी कि इंटेंस यूटेराइन क्रैम्प्स। दूसरा होता है बहुत तेज ठंड लगकर बुखार होना। तीसरा होता है पेट फूलना और हवा पास ना होना। चौथा होता है पेशाब करने में परेशानी या पेशाब का रुक जाना। पांचवा होता है लेट्रिन के रास्ते खून आना। छठा होता है बहुत ज्यादा ब्लीडिंग होना, अगर हर घंटे आप एक पैड चेंज कर रहे हैं उससे ज्यादा तो दिक्कत है। सातवां होता है आपके जख्म से ब्लड आना या ऊज होना। आठवां, अगर आपको सांस लेने में कोई दिक्कत महसूस हो। नवा होता है काफ मसल्स में बहुत तेज दर्द होना। ये 9 वार्निंग सिग्नल से साइंस होते हैं, इनको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना चाहिए और इन लक्षणों पर नजर बनाकर रखें। ऐसा होना एक इमरजेंसी कंडीशन होती है, जिसके लिए आपको फौरन अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए, उससे संपर्क करना चाहिए या अस्पताल जाना चाहिए। कुछ मरीजों को पहले 2 हफ्ते में जख्म के आसपास हल्का फुल्का दर्द भी होता है, किसी को कम होता है, किसी को ज्यादा होता है, ये एक नॉर्मल बात है। कुछ महिलाओं को इंसिजन के आसपास महीनों तक भी दर्द रह सकता है।
और कई बार यूरिन इनकॉन्टिनेंस भी हो जाता है, जिसकी वजह जो है वो पेल्विक फ्लोर की मसल्स की कमजोरी होती है, जो डिलीवरी के बाद अक्सर हो जाती है। पहले 4 हफ्ते में आपको खाने पीने की आदतों पर भी ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। तरल पदार्थ, लिक्विड, जूस, प्रोटीन वाले भोजन, हरी सब्जियां ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, इनसे आपको फ़ायदा मिलेगा, रिकवरी भी तेज होगी। और साथ ही साथ खाने के समय का और उसकी मात्रा का भी ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि आपको बच्चे का भी ध्यान रखना है। उसके साथ साथ सबसे ज़रूरी है हल्की फुल्की एक्सरसाइज, डेली वॉक, चाहे आप घर में ही चलें, चलना ज़रूर है। जितना जल्दी आप बिस्तर से उठते हैं, चलना फिरना शुरू करते हैं, उतनी ही तेज़ी से रिकवरी होती है। साथ ही आप किसी फिजियोथेरेपिस्ट की सलाह भी ले सकते हैं, इससे भी रिकवरी बेटर होती है। खासतौर से कमर दर्द में, हाथ पैरों के दर्द में और जो पेल्विक मसल्स की कमजोरी होती है उसको दूर कराने के लिए एक्सरसाइज काफ़ी हेल्प करती है। अब बात करते हैं आपके कॉमन सवालों के बारे में जो अक्सर महिलाओं के द्वारा पूछे जाते हैं cesarean delivery के बाद। तो पहला सवाल है, cesarean delivery के बाद कितने दिनों के आराम की आवश्यकता होती है और कब नॉर्मल काम पर वापस जा सकते हैं, एक्सरसाइज कब कर सकते हैं। तो देखिए, cesarean delivery के बाद कम से कम 6 से 8 हफ्ते तक के आराम की तो जरूरत होती होती है। कोई भागदौड़ वाला काम ना करें, हल्का फुल्का व्यायाम आप 2 हफ्ते बाद भी शुरू कर सकते हैं और 8 हफ्ते तक आप ड्राइविंग भी बिल्कुल ना करें। आप काम पे 3 महीने के बाद लौट सकते हैं, depending on your recovery and on your health. दूसरा सवाल है, cesarean delivery के बाद कितने समय के बाद फिर से प्रेगनेंसी हो सकती है? तो देखिए, अपने डॉक्टर से परामर्श करना सबसे अच्छा होता है, लेकिन आप 18 महीने के बाद दूसरी प्रेगनेंसी प्लान करने के बारे में सोच सकते हैं। अगर आप 24 महीने के बाद प्लान करेंगे तो ये ज़्यादा बेहतर रहेगा। तीसरा सवाल है, cesarean delivery के बाद वेजाइनल डिस्चार्ज कब तक आता है? तो देखिए, cesarean delivery के बाद जो हल्की फुल्की डिस्चार्ज है या इवन ब्लीडिंग के धब्बे भी कह सकते हो, ये करीब 45 दिन यानी ये 6 हफ्ते तक आते ही आते हैं। उसके बाद आपके मेंसेस बंद हो जाते हैं। अगर उसके बाद कंटिन्यू रहता है तो आपको ध्यान रखना चाहिए। अब अगर मेंसेस बंद होते हैं तो मेंसेस आपके लंबे भी हो सकते हैं। आपको लगातार हो सकता है कई महीने तक भी माहवारी ना आए। उसका कारण होता है जब आप बच्चों को दूध पिला रहे होते हैं तो उसके कारण आपका प्रोलैक्टिन लेवल जो है वो ज़्यादा हो जाता है। प्रोलैक्टिन लेवल आपके मेंसेस को आने से रोक देता है और फिर आप कई बार कंफ्यूज भी हो जाते हैं कि अरे कहीं से फिर से प्रेगनेंसी तो नहीं हो गई है। तो ऐसा नहीं होता है, फिर भी आप एक यूपीटी करा के चेक कर सकते हैं। आपका चौथा सवाल है, cesarean delivery के बाद कब्ज या कॉन्स्टिपेशन की समस्या को कैसे दूर करें? देखिए, पानी ज़्यादा पिएं, अधिक फाइबर वाला भोजन खाएं, और साथ ही साथ ऐसी चीज़ें खाएं जो लग्जेटिव हो, जैसे आप इसबगोल खा सकते हैं, इसबगोल की भूसी इस्तेमाल कर सकते हैं, मुनक्का खा सकते हैं, अंजीर खा सकते हैं, या फिर आप अपने डॉक्टर की सलाह से इलेक्ट्रोलोज टाइप जो है वो सिरप भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पांचवा आपका सवाल है, cesarean delivery के बाद गैस की समस्या का क्या हाल है, क्योंकि गैस काफ़ी बनती है। देखिए, आप हल्का फुल्का भोजन करें, जल्दी पचने वाला भोजन करें, हरी सब्जियां ज़्यादा खाएं, तला हुआ भोजन, बहुत ज़्यादा मसालेदार भोजन बिल्कुल ना करें, थोड़ा थोड़ा खाएं लेकिन कम अंतराल पे खाएं, और रात का जो भोजन है वो सोने से 2 घंटा पहले कर लें, इससे आपकी गैस की समस्या जाती रहेगी। नंबर 6 आपका जो सवाल है, cesarean delivery के बाद नॉर्मल डिलीवरी की कितनी संभावना होती है? तो देखिए, cesarean delivery के बाद नॉर्मल डिलीवरी हो तो सकती है, लेकिन चांसेस काफ़ी कम होते हैं, उसमें रिस्क उसमें काफ़ी बढ़ जाता है। चांसेस काफ़ी कम होते हैं, रिस्क काफ़ी बढ़ जाता है। हार्डली 7-8%, मैक्सिमम 10% तक ही cesarean delivery के बाद नॉर्मल डिलीवरी होने के चांसेस रहता है। ये डिपेंड करता है आपकी नई प्रेगनेंसी पे भी और आपकी हेल्थ पे भी। तो मुझे उम्मीद है आपके सारे सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे, ये जानकारी काम की रही होगी आपके लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, बेल आइकन का बटन भी दबा लें, सो इस तरह के हेल्थ इंफॉर्मेटिव वीडियोज आपको समय पे मिलते रहे। Thank you, धन्यवाद।